अगर पिछले एक दशक पर नज़र डालें तो खुद को भगवान समझने वाले बाबाओं के चरित्र से न केवल पर्दा उठा है, बल्कि आसाराम, बाबा राम रहीम, बाबा सतपाल जैसे ढोंगी पाखंडी बाबा आज जेल की चार दीवारी में कैद हैं। और इस बीच आपने क्या किया? अपनी टीवी स्क्रीन पर चिपक कर बाबाओं के पाखंड और रासलीलाओं की कहानियों को मसालेदार खबरों के तौर पर समाचार चैनलों पर देखा और सुना और साथ में समाचार चैनलों की टीआरपी खूब बढ़ाई। इन्हीं बातों का आधार बनाकर सामाजिक मुद्दों पर फिल्में बनाने वाले फेमस director Prakash Jha लेकर आए हैं अपनी पहली वेब सीरीज Aashram, जिसे MXPlayer पर रिलीज किया गया है। दोस्तों, मैं हूं Vivek और आप देख रहे हैं Aashram का FILMI JUNCTION REVIEW। सबसे पहले आपको बताते चलें कि मेकर्स का दावा है कि कहानी फिक्शनल है, पर हकीकत दर्शक और बनाने वाले बखूबी जानते हैं। कहानी काशीपुर नाम के एक फिक्शनल सिटी की है, जहां पर बाबा निराला का जलवा छाया हुआ है। कहानी की शुरुआत दलित बनाम सवर्ण के एंगल से शुरू होती है। कुश्ती के एक मैच में पम्मी केवल इसलिए हार जाती है कि वो दलित वर्ग से आती है, और फिर उसके दोस्त और भाई को केवल इसलिए पीटा जाता है क्योंकि उसका दोस्त अपनी दुल्हन को लेने घोड़ी पर बैठकर जाना चाहता है और बड़ी जात के लोगों को ये बात पसंद नहीं आती है और बात थाने पहुंच जाती है। इसके बाद बड़ी जात के लोग हॉस्पिटल पर हमला करके डॉक्टर को बंदी बना लेते हैं। यहाँ पर दलितों के मसीहा बनकर एंट्री होती है बाबा निराला की, जो न केवल दलित वर्ग के लोगों को बचाते हैं बल्कि अपने इस एक्ट से उनकी रूहों पर कब्जा कर लेते हैं। उधर दूसरी ओर फॉरेस्ट लैंड पर सरकार एक प्राइवेट बिल्डर को अपना एक रिहायशी प्रोजेक्ट लगाने का ऑर्डर जारी करती है और यहाँ पर जब काम शुरू होता है तो खुदाई के दौरान यहाँ से एक औरत का कंकाल निकलता है और पूरी की पूरी कहानी बदल जाती है। अब ये कंकाल किसका है और बाबा निराला के साथ इसका क्या लेना देना है, ये कंकाल वर्तमान राजनीति में कैसे भूचाल लाएगा, बाबा निराला कौन है और उसने इतना विशाल साम्राज्य कैसे खड़ा कर लिया और कैसे बड़े-बड़े राजनेता बाबा के आगे नतमस्तक हो जाते हैं, इन्हीं सब सवालों के जवाब देने का काम करती है PrakashJha की वेब सीरीज Aashram. कहते हैं सच हमेशा कड़वा होता है और PrakashJha एक ऐसे ही कड़वे सच को Aashram के रूप में लेकर आए हैं। Aashram समाज में व्याप्त काले सच को बयां करता है, जिसका हिस्सा अक्सर हम भी होते हैं। आस्था और विश्वास में इस कदर डूबे होते हैं कि सच्चाई क्या है देखना बंद कर देते हैं या जानबूझकर देखना नहीं चाहते हैं। Aashram की कहानी कई कहानीकारों ने मिलकर लिखी है। उनका ये प्रयास वाकई सराहनीय है, पर असल में लिखते वक्त शायद कहानीकार या तो कोई समाचार चैनल देख रहे होंगे या फिर यूट्यूब पर कुछ पुराने सनसनीखेज वीडियोज का रेफरेंस लेकर लिख रहे होंगे और शायद इसी वजह से यहाँ पर चूक हो गई। एक बेहतरीन मुद्दे या यूं कहें सच को दिखाने का मौका कहानीकारों ने जाया कर दिया। सीरीज जिस हाई नोट पर शुरू होती है उस पर बनी नहीं रहती है और कहीं ना कहीं अंधेरे में गुम हो जाती है। कहानी में राजनीति, जाति और आस्था का जबरदस्त तड़का लगाया गया है। कहानी के किरदार असरदार और रियल लाइफ से इंस्पायर्ड लगते हैं, या यूं कहें किरदारों को बहुत ही सलीके से लिखा गया है। साथ में किरदारों के डायलॉग वाकई कमाल के हैं जो आपको बांध कर रखने का काम करते हैं। कहानी के किरदारों में बाबा निराला भले ही लीड रोल में हो, पर बाकी के किरदारों को अच्छी तरीके से डेवलप किया गया है और साथ साथ चलने वाली पैरेलल स्टोरीज को असरदार ढंग से लिखा गया है। स्क्रीन प्ले बहुत ज़्यादा डिटेलिंग है जो PrakashJha के स्टाइल को दिखाता है, पर जानबूझकर डाले गए तमाम सीन बेवजह लगते हैं और कहानी की रफ्तार को धीमा करते हैं। क्योंकि बाबा राम रहीम, आसाराम और सतपाल जैसे मुद्दे ज़्यादा पुराने नहीं हुए हैं, इसलिए बहुत कुछ आपको रिपीटेटिव भी लगेगा। PrakashJha वाकई एक शानदार डायरेक्टर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। गंगाजल, अपहरण, परीक्षा जैसी शानदार मूवीज़ बनाने वाले डायरेक्टर इस बार वेब सीरीज़ बनाने में चूक गए हैं। उनका डायरेक्शन भले ही काफ़ी डिटेलिंग हो, पर बेवजह लंबा स्क्रीन प्ले उनके इस प्रयास को कमज़ोर बनाता है। आपको कई सारे सीन फेक, आर्टिफिशियल और प्रेडिक्टेबल लगेंगे, जिसका सीधा असर आपके वेब सीरीज़ के देखने के इंटरेस्ट पर पड़ता है और दर्शक के तौर पर आप विचलित हो जाते हैं। बजट की कमी, जल्दबाजी और हड़बड़ाहट आपको साफ साफ देखने मिलेगी। PrakashJha ने लोकेशन, वेशभूषा, बोलचाल पर अच्छा काम किया है। सिनेमेटोग्राफी और म्यूजिक कहानी के हिसाब से ही है। PrakashJha Aashram को थोड़ा और एडिट कर सकते थे और इसे छोटा बना सकते थे, जिससे कहानी में ज़्यादा कसावट आती और सीरीज पहले से ज़्यादा हार्ड हिटिंग हो जाती, जिसके लिए अक्सर PrakashJha जाने जाते हैं। अगर परफॉर्मेंसेस की बात करें तो BobbyDeol भले ही लीड रोल में हो, पर बाकी के किरदारों ने लीड रोल की तरह ही काम किया है। मतलब लगभग लगभग सभी कलाकारों ने अच्छा काम किया है। BobbyDeol ने बाबा के किरदार में अच्छा काम किया है, पर कई सारी जगह वो कुटिलता और धूर्तता नहीं दिखा पाए हैं, जिसकी डिमांड ये किरदार कर रहा था। भूपा के किरदार में Chandar Roy ने ज़बरदस्त काम किया है। वो जब जब भी BobbyDeol के साथ पर्दे पर आए हैं, कमाल ही हो जाता है। उजागर सिंह के किरदार में Darshan Kumar असरदार लगे हैं। विक्रम कोचर ने साधु के किरदार में अच्छा काम किया है। पम्मी के किरदार में Aditi Pohankar ज़बरदस्त लगी हैं, उनका स्क्रीन प्रेजेंस असरदार है। सत्ती के रोल में Tushar Pandey और बबीता के रोल में Tridha Chaudhry अच्छे लगे हैं। अक्की के रोल में राजीव सिद्धार्थ, डॉक्टर के रोल में अनुप्रिया और दिलावर के रोल में तन्मय रंजन ने अच्छा काम किया है। ओवरऑल Aashram एक एवरेज से बेहतर वेब सीरीज है जो अच्छा बनते बनते रह गई। PrakashJha अपने चिरपरिचित अंदाज में उपस्थिति दर्ज कराने में असफल रहे हैं। जिस हार्डकोर ड्रामा की उम्मीद कर रहे थे उसकी कमी है। ये शायद इसलिए भी है क्योंकि मेकर्स किसी भी तरह की कंट्रोवर्सी में पड़ना नहीं चाहते हों। हो सकता है सीरीज के सीजन टू में उनका ये चिरपरिचित अंदाज लौट कर आए, जिसके लिए कहानीकारों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। सीजन टू का ट्रेलर लास्ट एपिसोड के साथ रिलीज कर दिया गया है, जिसको देखकर सेकेंड सीजन से उम्मीदें थोड़ा बढ़ जाती हैं। Aashram का season one one time watch तो है ही। कुछ एक सीन आपको असहज बना सकते हैं, पर हकीकत से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता है। मैं Aashram को देता हूं पाँच में से तीन स्टार। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, नहीं तो डिसलाइक करें। शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।